कोल्हापुर में कल आधी रात को चुनाव का फैसला सुनाया गया, जिसमें धनंजय महाडिक विजयी रहे। फैसला सुनाए जाने के बाद समर्थकों ने धूमधाम से गुलाल उड़ाते हुए जश्न मनाया।
कोल्हापुर से तीसरे भाजपा उम्मीदवार धनंजय महाडिक ने राज्यसभा चुनाव में बड़े अंतर से जीत हासिल की है। जैसा कि भाजपा ने दावा किया है, तीसरे स्थान के लिए बीजेपी का खेल सफल रहा है। इस सीट पर शिवसेना के संजय पवार और बीजेपी के धनंजय महाडिक के बीच जोरदार टक्कर हुई। दो कोल्हापुरियों के बीच राज्यसभा की लड़ाई को पूरा महाराष्ट्र देख रहा था। शिवसेना प्रत्याशी संजय पवार की जीत महाविकास मोर्चे की मजबूती के कारण तय मानी जा रही थी, लेकिन इन लड़ाइयों में बीजेपी प्रत्याशी धनंजय महाडिक ने जीत हासिल की है। इसे महाविकास के मोर्चे पर बड़ा झटका माना जा रहा है। छठी राज्यसभा सीट के लिए कोल्हापुर के दो पहलवान मैदान में थे। अब धनंजय जीत गए हैं। धनंजय महाडिक ने संजय पवार को 8 मतों से हराया है। इस नतीजे ने महाराष्ट्र की राजनीति को झकझोर कर रख दिया है। 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद से कोल्हापुर के संरक्षक मंत्री सतेज पाटिल ने हर चुनाव में महाडिक गुट को मात दी थी, लेकिन इस पृष्ठभूमि में धनंजय महाडिक की आज की जीत बेहद अहम है। इस जीत से महाडिक गुट का हौसला बढ़ा है। धनंजय महाडिक की जीत से कोल्हापुर में भाजपा गुट में उत्साह का माहौल है।